पर्सनल ट्यूटर के इस चैनल से आज आपको मैं 10th क्लास की हिस्ट्री का एक टॉपिक समझाने वाला हूँ यह टॉपिक वैसे तो चैप्टर 3 में आता है जिसका नाम है नैशनलिजम इन इंडिया लेकिन इसके बहुत सारे अलग-अलग सब टॉपिक्स है दोस्तों इसमें यह पता चलता है हमें कि यह सत्याग्रह एक टर्म जो निकला था सत्य का आग्रह करना peacefully यह सत्याग्रह finally एंडिया में आया कहां से था इस idea को launch किसने करा था इसके पीछे क्या सच्चाईयां थी लोगों ने इसको किस तरीके से अपने अपने तरीके से अपनाया और कहाँ इसके failures भी हुए अब 1915 में जानवरी में एक शक्स इंडिया आके उतरता है उसका नाम होता है महत्मा गांधी महत्मा गांधी South Africa में basically पहले ही इस सत्यागरह नामक चीज का experiment करके आये थे हम जानते हैं मात्मा गांदी ने अपनी वकालत की degree नटाल वगरा में apply करने की कोशिश करी थी वहाँ पर jobs भी करी थी, England से ये अपनी वकालत पूरी करके आये थे and finally he attended a firm in Natal that is in South Africa जहाँ पर ये एक British firm के लिए work करते थे वहाँ रहते रहते इन्होंने वहाँ के जो basic जो natives थे जो की blacks थे उनके support में काफी सारी चीज़े इन्होंने attain करी friends, इन्होंने वहाँ पर apartheid के against में काफी सारी you know like processions और काफी सारी fights और वो सब चीज़े apply करी but हुआ ये कि वहाँ पर जो success उनको मिली उन्होंने अब इस चीज़ को सोचा कि मैं भारत में भी इस चीज़ को apply कर सकता हूँ और सत्यागरह खित्रू हम इंडिया से Britishers को निकाल सकते हैं दोस्तों यहाँ पर गांदी जी ने जब सत्यागरह चालू करा था तो इनके कुछ principles थे वो principles मैं आपको आगे बताऊंगा इन्होंने एक एक जुट होके एक अप्राइजिंग की धारना डाली थी जिससे की लगबग एक साल में Britishers इंडिया चोड़के जाने पर मजबूर हो जाएंगे अब आप सोचिए इनका प्लान कितना स्ट्रॉंग था कि एक साल में Britishers को इंडिया से हटाना है मैं बात कर रहा हूं सन 1915 की लेकि 1915 से दोस्तों ऐसे क्या reasons थे कि हमको लगबग 30 साल से भी जादा लग गए Britishers से आज लकनाव में और दोस्तों वहां पर बिहार के एक छोटे से कजबे चमपारन नाम के एरिया से एक किसान मेहनत करके उठके आता है मात्मा गांदी के पीछे वो पूरे इंडिया में एहमदाबाद, दिल्ली, आगरा, लकनाव सब दूर घूम चुका था लेकिन उसे मौका नह लिए, दोस्तों इसके पीछे मैं आपको बताना चाहूंगा एक रीजन था, अंग्रेज जो थे, उनकी दमनकारी नीतिया, मैं वर्ड यूज करता हूँ दमनकारी नीति क्योंकि उनकी हर नीति दमन से ही भरी होती थी, वो अपना भला देखते थे, उन्होंने कभी भी इंडियन विलिजर्स, इंडियन किसानों का भला नहीं देखा, जो नील की खेती कराई गई थी हमारे इंडिया में, उसमें ब्रिटिशर्स ने फोर्ज करा था कि आप एक चोटाई, या वन थर्ड, एक तिहाई जमीन पे नील की खेती करिए, और वो ज़रूरी था, कमपल् अगले साल दूश्रे थी हाई तुकड़े पे, टीश्रे साल थी हाई तुकड़े पे, ये करके उसकी पूरी जमीन खतम हो जाती थी, और वो मजबूर आजाता था बेगार बनने को, बेगार कहते थे उन ले किसानों को, जो तहसिलदार, तालुबदार, जमिनदारों की जम प्रिटिश ने उनको हाउजरेस में ले लिया और उनको फाइनली जा के उनके उपर कोड़ केस यह ट्राइल चलाई गई दोस्तों लेकिन जिस वक्त ट्राइल चल रही थी बाहर हजारों की संख्या में किसान आके खट्टे हो गए ते उन्हें मतलब नहीं था कि यह क्या हो र भीर देखी तो कोड के जो मेजिस्ट्रेट थे मेर्स थे पुलिस वाले मात्र 20-25 पुलिस वाले उन्हें हजारों की भीर देखी गांदी जी को इमीडियेटली रिहा कर दिया गया यहां गांदी जी ने एक चीज बहुत अच्छी समझी उन्होंने वो ताकत देख ली कि सारे लोग एक जगह इखटे होते हैं तो सिर्फ वो इखटा होने की वज़े से सामने वाली लोगों के अंदर एक भय की स्थेती पैदा हो जाती है यहां से गांदी जी ने यह लार्ज असेंबली ऑफ पीपल का फायदा उठाना शुरू करा यह सेम चीज इन्होंने 1970 में ख सत्यागरह अपनाया वहां भी उन्हें इस चीज का सक्सेस मिला और फाइनली जो वहां पर मिल वर्कर्स थे कॉटन मिल वर्कर्स थे एहमदाबाद में उनको किसी साल कहा गया आपको इस साल रेविन्यू नहीं दे सकते क्योंकि फसल अच्छी नहीं यह गांदी जी ने का इ एक देश्वापी आंदोलन बना के प्रेजेंट करना पड़ेगा तभी जाके हम एक मा सप्राइजिंग के साथ में ब्रिटिश को अपनी लाइंड से हटा पाएंगे आशा करता हूं यह टॉपिक अब आपको क्लियर हुआ होगा फिर भी अगर कोई डाउट से नीचे चारइब चारह शॉपिक अबट अबस्ट्राइब हैं यह जार थे करे करें